Q.No.17, यहाँ पे हमें purchase रिटर्न और sales return book बनानी है। 2003 3 सितंबर को भारती प्रेस को हमने वापस किया है, तो हम उसे वापस कर रहे हैं, इसका मतलब ये purchase रिटर्न में आएगा। पाँच दर्जन पेन है, बीस रुपये पर दर्जन के हिसाब से हमें वापस करना है। फिर टू डज़न कॉपी है, सिक्सटी रुपये पर डज़न के हिसाब से वापस करना है। टेन परसेंट का ट्रेड डिस्काउंट भी इसमें देना है। उसके बाद बारह तारीख को संजय बुक डिपो से वापस आया, यानी कि ये हमने सेल किया था वो वापस आ रहा है, तो ये सेल्स रिटर्न में जाएगा। एक दर्जन कॉपी है अस्सी रुपये पर डज़न के हिसाब से, दो डज़न कॉपी है, अकाउंट कॉपी है दो सौ चालीस रुपये पर डज़न के हिसाब से, और इसमें भी टेन परसेंट का ट्रेड डिस्काउंट देना है। फिर पंद्रह तारीख को पांडे बुक डिपो को वापस किया, यहाँ पे को वापस किया बोला है, यानी कि हमने वापस किया है, तो ये purchase रिटर्न में जाएगा। दो दर्जन नोटबुक है एक सौ बारह रुपये पर डज़न के हिसाब से, वन डज़न स्याही पेन है एक सौ बीस रुपये पर डज़न के हिसाब से। फिर बीस तारीख को अजय पुस्तक भंडार से वापस आया, तो ये फिर से सेल्स रिटर्न में है। टू रीम कागज़ है सत्तर रुपये पर रीम के हिसाब से, और एक पैकेज पैकेट आर्ट पेपर है एक सौ रुपये पर पैकेट के हिसाब से। तो इसका कैलकुलेशन हमें करना होगा। सबसे पहले हम बनाएंगे purchase return book, जिसका फॉर्मेट होगा date, particular, debit note number, L F, amount और नेट अमाउंट का। तो यहाँ पे purchase रिटर्न का था तीन तारीख का और पंद्रह तारीख का, तो सिर्फ इन दोनों का ही हम purchase रिटर्न में लिखेंगे। तो हम यहाँ पे एंट्री करेंगे दो हज़ार तीन, तीन सितंबर, Messrs Bharti press, five dozen pen twenty रुपये पर डज़न के हिसाब से, तो ट्वेंटी इंटू फाइव करेंगे तो आ जाएगा हंड्रेड रुपीज़। फिर टू डज़न कॉपी है सिक्सटी रुपये पर डज़न के हिसाब से, तो सिक्सटी इंटू टू करेंगे तो आ जाएगा वन ट्वेंटी, दोनों को प्लस करेंगे तो आ जाएगा टू ट्वेंटी। इसमें हमें टेन परसेंट का ट्रेड डिस्काउंट भी देना था, तो हम जब टू ट्वेंटी का टेन परसेंट निकालेंगे तो आ जाएगा ट्वेंटी टू रुपीज़। अब टू ट्वेंटी में से ट्वेंटी टू रुपीज़ माइनस करेंगे तो यहाँ पे हमारा आ जाएगा वन हंड्रेड नाइन्टी एट। उसके बाद पंद्रह तारीख का हम एंट्री करेंगे, जिसमें मेसर्स पांडे बुक डिपो का था, टू डज़न नोटबुक था वन हंड्रेड ट्वेल्व रुपये पर बुक के हिसाब से, पर डज़न के हिसाब से। तो यहाँ पे one hundred twelve into two करेंगे तो आ जाएगा टू हंड्रेड ट्वेंटी फोर। इसके बाद एक डज़न इंक पेन था एक सौ बीस रुपये पर डज़न के हिसाब से, तो ये तो वन ट्वेंटी का इंटू वन से करेंगे तो सेम ही आएगा वन ट्वेंटी। इन दोनों को प्लस कर देंगे तो यहाँ पे आ जाएगा थ्री हंड्रेड फोर्टी फोर। और जब अपन वन नाइन्टी एट और थ्री हंड्रेड फोर्टी फोर को प्लस करेंगे तो आ जाएगा फाइव हंड्रेड फोर्टी टू रुपीज़, जो कि हमारा purchase return book का टोटल होगा। इसके बाद हम सेल्स रिटर्न बनाएंगे। सेल्स रिटर्न के लिए भी कॉलम सेम ही रहेगा, date, particular, credit note, L F, amount और नेट अमाउंट का। बस डिफरेंस ये आ जाता है कि purchase रिटर्न में यहाँ पे डेबिट नोट लिखते हैं और सेल्स रिटर्न में क्रेडिट नोट लिखते हैं।
इसके बाद इसमें बारह तारीख और बीस तारीख वाले का एंट्री होगा, क्योंकि वही बस सेल्स रिटर्न का था। तो मेसर संजय बुक डिपो, इनका एक डज़न कॉपी था एटी रुपये पर डज़न के हिसाब से तो एटी इंटू वन करेंगे तो आ जाएगा एटी। उसके बाद टू डज़न अकाउंट कॉपी था टू फोर्टी पर डज़न के हिसाब से तो टू फोर्टी इंटू टू करेंगे तो आ जाएगा फोर एटी। एटी और फोर एटी प्लस करने पे आ जाएगा फाइव सिक्सटी। इस पर टेन परसेंट का ट्रेड डिस्काउंट लेस करना था, माइनस करना था तो फाइव सिक्सटी का टेन परसेंट निकालेंगे तो आ जाएगा फिफ्टी सिक्स रुपये। फाइव सिक्सटी में से सिक्स फिफ्टी सिक्स माइनस करेंगे तो आ जाएगा फाइव हंड्रेड फोर। अब यहाँ पे बीस तारीख को अजय पुस्तक भंडार में दो रीम पेपर था सत्तर रुपये पर रीम के हिसाब से। तो सत्तर इंटू टू करेंगे तो वन फोर्टी आएगा। वन पैकेट आर्ट पेपर था हंड्रेड रुपये पर पैकेट के हिसाब से तो वो भी हंड्रेड आ जाएगा। दोनों को प्लस करेंगे तो आ जाएगा two forty. Five hundred four और टू फोर्टी को प्लस करने पे आ जाएगा सेवन फोर्टी फोर, जो कि हमारा sales return book का टोटल होगा। और हम क्वेश्चन नंबर एटीन यहाँ पे कहा गया है prepare purchase sales and return books from the following transaction, यानी कि हमें purchase book, sales book, purchase return, sales return सारे बनाने हैं। तो यहाँ पे दिया हुआ है मार्च एक को कि सोल्ड गुड टू संजना, तो ये तो सेल्स में चला जाएगा। Purchase good from Mukesh, ये purchase book में चला जाएगा। इसके बाद सात तारीख को गुड रिटर्न बाय राजीव, तो ये वापस कर रहा है तो ये हमारा आ जाएगा सेल्स रिटर्न में। इसके बाद गुड सोल्ड टू श्याम, तो हमने बेचा है तो ये सेल्स में जाएगा। उसके बाद return empty bag to Ranu, हमने वापस किया है तो ये purchase रिटर्न में जाएगा। उसके बाद गुड purchase फ्रॉम राजा, तो ये purchase book में जाएगा। गुड रिटर्न बाय संजीव, तो ये सेल्स रिटर्न में जाएगा। और राम से उधार में फर्नीचर खरीदा, तो फर्नीचर की एंट्री क्योंकि नहीं होती, क्योंकि ये तो एसेट है, तो इसको हम छोड़ देंगे। यहाँ पे पंद्रह तारीख में इंग्लिश में तो लिखा हुआ है गुड purchase फ्रॉम राजा, तो इसको तो क्योंकि कैश वर्ड नहीं दिया इसमें तो इसे हम क्रेडिट ही मानेंगे, लेकिन हिंदी वाले में इसे करेक्ट किया गया है कि राजा ने नगद माल खरीदा, तो क्योंकि नगद वर्ड दे दिया है कैश, तो हम इसे कैश ही मानेंगे। ये इंग्लिश वाले में मिसप्रिंट है। तो यहाँ पे क्योंकि ये कैश में बेचा गया है तो और कैश वाले को हम purchase में नहीं लिखते, सिर्फ क्रेडिट purchase को ही लिखा जाता है। इसका मतलब ये पंद्रह तारीख वाले की एंट्री नहीं होगी। तो हम सबसे पहले बनाएंगे purchase book. तो purchase book में 2006 2 मार्च को आ, सिर्फ 2 मार्च का था, जो कि मुकेश से हमने माल ख़रीदा था, तो यहाँ पे हम लिखेंगे मेसर्स मुकेश और उसका वैल्यू था टू हंड्रेड रुपीज़। इसके अलावा और कहीं पे हमने नहीं ख़रीदा था, तो फिर यही टू हंड्रेड हमारा नेट अमाउंट हो जाएगा और यही हमारा purchase book में आएगा। इसके बाद सेल्स अकाउंट sales book बनाएंगे तो उसमें एक तारीख को हमने संजना को बेचा था पाँच सौ रुपये का, तो उसे डायरेक्ट हम नेट अमाउंट में लिखेंगे। फिर शाम को बेचा था और नौ तारीख को पाँच सौ रुपये का, दोनों को जोड़ देंगे तो हज़ार रुपये हमारा sales book का टोटल होगा। फिर purchase return book बनाएंगे जिसमें रानू को हमने एम्प्टी बैग्स जो थे वो वापस किए थे, तो वो बीस रुपये का था, तो वो उसका टोटल जो होगा purchase return book का वो भी ट्वेंटी रुपीज़ आ जाएगा। फिर लास्ट में हम sales return book बनाएंगे जिसमें सात तारीख को राजीव को वापस, राजीव से हमारा सामान वापस आया था दो सौ रुपये का तो वो हम नेट अमाउंट में लिखेंगे। फिर संजीव से आया था बीस तारीख को तीन सौ रुपये का तो दो सौ तीन सौ को प्लस कर देंगे तो आ जाएगा पाँच सौ, जो कि हमारे sales return book का टोटल होगा और यही हमारा solution भी होगा।